हे गाइस, होप कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि टाइम मैनेज कैसे करें। जी हाँ, सवाल आता है कि आखिर जब आपसे पूछा जाता है कि टाइम मैनेज कैसे करना है, तो टाइम मैनेज के लिए जो है आपको सीधा सा, कई ऐसे लोग होते हैं जो वर्किंग हैं, कई ऐसे लोग हैं जो जॉब कर रहे हैं लेकिन साथ में तैयारी भी करना चाहते हैं, उनके लिए टाइम मैनेजमेंट का सीधा सा हिस्सा ये होता है क्या कि जब हम बात करते हैं, जरा समझिएगा, टाइम मैनेजमेंट में आप अपने 24 आवर्स को ना, जो भी आपका 24 आवर्स है उस 24 आवर्स को जो है वो डिसोसिएट कर लो कि सुबह 9 बजे से लेके रात के 12 बजे तक ये टास्क जो है वो कहां-कहां काम आते हैं, ठीक है ना, कहां कहां पे टास्क जो है आप यूज कर रहे हो। टास्क यूज करने का सीधा सा मतलब यह है कि सुबह 9 बजे से लेके 12 बजे तक क्या कर रहे हो, 12 से 2 क्या कर रहे हो, 2 से 4 क्या कर रहे हो, 4 से 6 क्या कर रहे हो, 6 से 9 क्या कर रहे हो और 9 से 12 क्या कर रहे हो। ऐसे छोटे-छोटे टास्क को पहले डिवाइड करो कि आपका पूरा दिन जो है वो किस समय में जाता है, आपका पूरा जो दिन का समय है वो किन समयों में लगता है। अब इन समयों में कुछ ऐसे समय होंगे जो आपके यूटिलाइजेशन किए जा सकते हैं किसी और, और काम में, जिसको हम बोल सकते हैं डमी टाइम। कुछ ऐसा टाइम होगा जो आपका डमी टाइम होगा। डमी टाइम का मतलब यह है कि वो आप कहीं और पे भी यूटिलाइज कर सकते हैं। वो ऐसे टाइम्स है जिनको कि आप यूटिलाइजेशन कर सकते हैं कहीं और पे भी, जैसे व्हाट्सएप पे यूज करने वाला टाइम, रील्स देखने वाला टाइम, फालतू के दोस्तों के साथ गप्पे मारने वाला टाइम, चाय पीने जाने के बहाने एक घंटा वेस्ट करने वाला टाइम, और ऐसे बहुत सारे टाइम्स होंगे जिनको कि आप यूज कर सकते हैं अपने पर्सनल पढ़ाई के लिए। अगर दिन में आप जॉब कर रहे हो तो शाम में आप आपके टाइम को यूज कर सकते हैं। तो अपने टाइम स्लॉट को निकालने के बाद इसमें से ये देखिए कि इनमें से कितने ऐसे टाइम्स हैं, इसमें से कितने ऐसे टाइम्स हैं जो स्पेसिफिकली आप इसको यूज कर सकते हैं, यूटिलाइज कर सकते हैं फॉर your purpose. अगर आप ये कर पाएंगे तो आपको मैनेज टाइम करना काफी आसान हो जाएगा। इनमें से जो स्लॉट खाली हो सकता है, जो फालतू के स्लॉट्स है, डमी टाइम है, जिनका कोई मतलब नहीं है, सिर्फ पड़े हैं, उन टाइम्स को यूटिलाइज करिए यूजफुल टाइम में, कन्वर्ट करिए वहां पे प्रोडक्टिव काम करने के लिए, तो आपका टाइम जो है डेफिनेट सी बात है कि अच्छा गुजरेगा। काम यही करना होता है आपको कि अपने डे को, टारगेट को तोड़िए, डमी टाइम को ढूंढिए और डमी टाइम से जो है कन्वर्ट करिए उसको प्रोडक्टिव काम के लिए। किस काम के लिए? प्रोडक्टिव काम के लिए जो है कन्वर्ट कर दीजिए जनाब। प्रोडक्टिव काम के लिए जब कन्वर्ट कर देंगे तो वो आपके लिए काफी बेहतर हो जाएगा और आपके लिए लगेगा कि अच्छा कितनी अच्छी बात है। तो टाइम मैनेज के ऊपर हम बात कर ही रहे थे। एक टिप आता है कुछ इस तरीके का, कई सारे ये स्टेजेस हैं। पहला स्टेजेस के ऊपर बात करते हैं तो चेकलिस्ट करिए कि क-, जब एक बार काम हो जाए तो उसको चेकलिस्ट करें कि ये काम मैंने कर लिया। प्रायोरिटाइज द अर्जेंट, अर्जेंट काम को प्रायोरिटाइज करने के लिए उसको प्रायोरिटाइज करने का तरीका रखिए। मैं बात करूंगा कि क्या कर सकते हैं इसके बारे में, फिलहाल के लिए प्रायोरिटाइज करिए। बी ऑन द टाइम, जो भी आपको काम करना है समय पर है, बी ऑन द टाइम। इसके बाद अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस, जितने भी आपको सोशल मीडिया डिस्ट्रैक्शंस है, फ्रेंड्स डिस्ट्रैक्शंस, उनको अवॉइड करें। शेड्यूल अकॉर्डिंगली, अपने काम को अकॉर्डिंगली शेड्यूल करें। साथ में जो है remember the deadline, take the breaks, never panic, give your best and note down the work. तो पहले जो जो काम है उनको चेकलिस्ट कर लिया, ये ये काम करना है, काम को आपने चेकलिस्ट के फॉर्म में बना दिया, ठीक है। काम को आपने जो है एक टू डू लिस्ट के तौर पे बना दिया कि ये काम दिन भर में करने हैं, उनमें से कौन से काम पहले करने हैं प्रायोरिटाइज। इसके ऊपर मैं अभी एक वीडियो लेके आऊंगा कि प्रायोरिटी कैसे सेट करें काम के। अगले वीडियो में आपको ये मिल जाएगा कि how to set a priority, priority कैसे सेट करना है। इसके बाद टाइम पे रहे, जब आपने प्रायोरिटी सेट कर दिया किस टाइम पे क्या करना है तो उसी टाइम पे वो काम करें, प्रोकास्टिनेशन ना करें, बाद में ना टाले, उसी टाइम पे वो काम करें। इसके बाद क्या करना है, अवॉइड डिस्ट्रैक्शंस। जब आप काम करेंगे तो हो सकता है दोस्त फोन करके कहेगा भाई चाय पीने चले क्या, तो ये काम नहीं करना है, आपको डिस्ट्रैक्शंस को अवॉइड करना है। और शेड्यूल अकॉर्डिंगली, अकॉर्डिंग शेड्यूल करिए कि आप उसको अचीव कर पाए। ऐसा नहीं कि पता लगा कि करना कुछ और है, कर कुछ और है, हीरो बन के जो है बहुत लंबा टास्क कर दिया, वो नहीं करना है। फिर आपके पास है रिमेंबर द डेडलाइन। हर काम का एक डेडलाइन सेट करें, क्योंकि डेडलाइन इज योर मोटिवेशन। जब आप डेडलाइन सेट करेंगे तो आपके पास क्या होगा, एक मोटिवेशन होगा, और इसलिए डेडलाइन को याद रखें कि किस काम को कितने समय में समाप्त करना है। इसके बाद आता है टेक ब्रेक्स। बीच बीच में अपने काम के बीच में ब्रेक्स भी लेते रहें, क्योंकि ब्रेक लेना भी जरूरी है, क्योंकि ब्रेक्स नहीं लेंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। And after that never panic. अगर कोई काम आपसे अचीव नहीं हुआ, लोड बढ़ रहा है, तो काम को थोड़ा कम कर ले, पैनिक होने की बजाय ये बेहतर अप्रोच है। पैनिक होंगे तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। इसके बाद आता है गिव योर बेस्ट। जो भी काम करें उसमें अपना बेस्ट दे और नोट डाउन द वर्क कि आपने कौन कौन से काम कर लिए और कौन कौन से दिन भर में बाकी हैं। अगर अपने पूरे दिन को इस पूरे टेन स्टेप से शेड्यूल करते हैं, आज के दिन क्या करना है लिस्ट आउट कर लिया, उनमें से कौन से काम इंपॉर्टेंट है अर्जेंट कर लिया, फिर उनमें से जो है टाइम बेसिस पे उन काम को करना शुरू कर दिया, डिस्टर्बेंस को उस टाइम पे हटा दिया और उसके बाद अकॉर्डिंगली शेड्यूल किया। शेड्यूल करने के बाद जो है आपने डेडलाइन को ध्यान में रखते हुए उनको कंप्लीट भी किया, बीच बीच में चाय सुट्टा जो भी आपको ब्रेक लेना है आप लेते रहे, एंड इसके बाद जो है पैनिक नहीं हुए और अपना बेस्ट दिए और लास्ट में देखा कि मैंने पूरा काम किया। अगर पूरा काम कर लिया तो बात खत्म। अगले दिन भी यही करिए, डे बाय डे करते रहिए, आपका पूरा टाइम सही मैनेज होगा। ठीक है, होप कि आपको समझ में आएगा कि पूरे दिन को कैसे अपने आप को प्रायोरिटाइज करना है टास्क वाइज। अगर वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.